Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपके लिए कुर्ती ड्राफ्टिंग और कटिंग करने का बहुत ही आसान तरीका लेकर आए हैं। तो यहाँ पे हमने कुर्ती के लिए वन एंड हाफ मीटर कपड़ा लिया है और इसमें से हम थर्टी सेवन इंच की कुर्ती तैयार करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें कपड़े को एक बार फोल्ड करना है। तो कपड़े को मैंने इस तरह अर्ज में फोल्ड किया है और इसके बाद अब हम कपड़े को दोबारा से फोल्ड करेंगे। तो पहले फ्रेंड्स हम आपको एक बात बताना चाहते हैं, यदि आप फुल साइज़ की बनाती हैं तो कपड़े को आप दोबारा से इस तरह फोल्ड करें, और मैं कम साइज़ की बना रही हूँ तो मैं कपड़े को दोबारा से अर्ज में ही फोल्ड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे इसकी चौड़ाई कम ही चाहिए। तो मैंने दोबारा से भी कपड़े को अर्ज में फोल्ड किया है। तो यहाँ पे मैंने कपड़े को फुल लेयर में फोल्ड किया है। अब हम आपको इसकी लेंथ बता रहे हैं। हमारी जो ये कुर्ती है ये हमारी थर्टी सेवन इंच की सिल के तैयार होगी, तो हम फोर्टी इंच लेंथ ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमने थ्री इंच सिलाई के लिए और बॉटम पार्ट से फोल्ड करने के लिए ऐड किया है। तो इस तरह हमने इसकी लेंथ फोर्टी इंच ली है। ये हमारी थर्टी सेवन इंच की सिल के तैयार होगी, तो लेंथ हमने फोर्टी इंच ली है। आप तुरपाई वाली जब कुर्ती बनाएं तो हर साइज में आप थ्री इंच ही ऐड करें कपड़ा लेंथ में। कटिंग करने से पहले हम मार्किंग करेंगे। ये हमारे कपड़े की खुली साइड है और दूसरी साइड कपड़े की बंद है। तो बंद साइड की तरफ से हम शोल्डर की ड्राफ्टिंग करेंगे। यहाँ पे हमें बंद साइड की तरफ इंची टेप को रखना है और जो शोल्डर है वो हम ले रहे हैं सिक्स एंड हाफ इंच। तो यहाँ पे हमें सिक्स एंड हाफ इंच पे मार्क करना है और आर्म होल्स की जो लेंथ है वो हम रखेंगे सेवन इंच। तो यहाँ पे हमें सेवन इंच तक एक लाइन ड्रॉ करनी है। जब भी आप फुल साइज़ की कुर्ती बनाएं, बड़े साइज़ की, तो आप आर्म होल्स की लेंथ सेवन इंच ही रखें और इसके बाद इस लाइन को हमें ऐसे सीधा करना है। और अब हमें चौड़ाई का फोर्थ लेना है। तो चौड़ाई है थर्टी फोर इंच, तो फोर्थ हुआ एट एंड हाफ इंच। तो यहाँ पे हम एट एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे। आपका जो भी साइज है आप फोर्थ रखें और यहाँ पे one and half inch margin के लिए हम ऐड करेंगे। और अब हम कमर की ड्राफ्टिंग करेंगे। कमर की ड्राफ्टिंग के लिए हमें इंची टेप को आर्म होल्स की तरफ रखना है और आर्म होल से लेंथ में हम एक मार्क करेंगे सेवन इंच पे। ये हम कमर की ड्राफ्टिंग के लिए कर रहे हैं। यहाँ पे हम सेवन इंच में मार्क करेंगे और यहाँ पे हमें कमर का फोर्थ रखना है। आपकी जो भी कमर हो आप उसका फोर्थ रखें। तो यहाँ पे हम कमर का फोर्थ रख रहे हैं सेवन इंच। कमर है हमारी ट्वेंटी एट इंच, तो फोर्थ हुआ सेवन इंच पे मार्क करेंगे। वन एंड हाफ इंच यहाँ भी हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं।
और इसके बाद हमें ये लाइन ड्रॉ करनी है जो मार्क हमने किए हैं। यहाँ पे हम ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे आर्म होल्स की तरफ। जो हमारी ये मार्जिन वाले मार्क हैं यहाँ भी हमें लाइन ड्रॉ करनी है और जो फिक्स मार्क हैं यहाँ भी हम लाइन ड्रॉ करेंगे। तो इस तरह हमने कमर की ड्राफ्टिंग की है। आर्म होल से जो हमने मार्क किया था वो सेवन इंच पे किया था। अब इसके बाद आर्म होल से जो हम सेकंड मार्क करेंगे, दूसरा मार्क, वो हम थर्टीन इंच पे करेंगे। ये हम हिप मेजरमेंट के लिए करते हैं। तो यहाँ पे हम थर्टीन इंच पे मार्क करेंगे और इसके बाद यहाँ पे हमें हिप का भी फोर्थ रखना है। जैसे कि हिप मेजरमेंट है थर्टी सिक्स इंच, तो फोर्थ हुआ नाइन इंच, तो यहाँ पे हम नाइन इंच भी मार्क करेंगे। और इसके बाद वन एंड हाफ इंच यहाँ भी हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। और फिर हमें ये मार्क किए हैं, इनको हमें ऊपर की तरफ मिलाना है और लाइन ड्रॉ करनी है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे हम आपको एक बात और बताना चाहते हैं, आप जिस भी साइज़ की कुर्ती बनाएं इसी तरह से आप ड्राफ्टिंग कर सकती हैं, सिर्फ मेजरमेंट अलग होगा, मेथड यही रहेगा। इस मेथड से आप हर साइज़ की कुर्ती की ड्राफ्टिंग और कटिंग कर सकती हैं। मेथड आसान है, फिर भी आपको समझने में कोई भी परेशानी हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकती हैं। हिप मेजरमेंट के बाद अब हम बॉटम पार्ट की ड्राफ्टिंग करेंगे। तो यहाँ पे जो ये हमने हिप मेजरमेंट की ड्राफ्टिंग की है, यहाँ से हमें एक लाइन सीधी ड्रॉ करनी होती है। सीधी लाइन हम इसलिए ड्रॉ करते हैं, जो हमने हिप मेजरमेंट लिया है नाइन इंच तो फिक्स है और वन एंड हाफ इंच हमने मार्जिन के लिए ऐड किया था, तो यहाँ पे हमने hip measurement ten and half inch लिया था। तो इसी तरह से हमें बॉटम पार्ट भी टेन एंड हाफ इंच ही रखना है। देखिए यहाँ पे हमने hip measurement ten and half inch लिया है, तो बॉटम पार्ट भी हम टेन एंड हाफ इंच ही रखेंगे। इस तरह की जो कुर्ती होती हैं उनमें हम बॉटम पार्ट हिप के मेजरमेंट के अकॉर्डिंग रखते हैं। और जो हम ए शेप कुर्ती बनाते हैं तो उसमें हम जितनी चाहें बॉटम पार्ट की चौड़ाई रख सकते हैं। अब हम आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करना बता रहे हैं। आर्म होल्स की लेंथ है सेवन इंच, सेंटर हुआ थ्री एंड हाफ इंच, तो यहाँ पे हम थ्री एंड हाफ इंच में मार्क करेंगे और यहाँ पे हम वन एंड हाफ इंच में मार्क करेंगे। और फिर हमें गोलाई करनी है। ये हमारे बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। और इसके बाद हम आपको फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। और फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए जो मार्क हमने थ्री एंड हाफ इंच पे किया है, इस मार्क को हाफ इंच हम गले की तरफ करेंगे और इस लाइन से हाफ इंच हमें यहाँ पे मार्क करना है। जो हमने सेंटर वाला मार्क हाफ इंच गले की तरफ किया था, इस मार्क को हम शोल्डर की तरफ मिलाएंगे ऐसे।
और फिर हमें गोलाई करनी है। ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है जो बहुत ही आसान है। अब हम आपको गले की ड्राफ्टिंग करना बताएँगे। तो वन साइड की तरफ से हमें इंची टेप को रखना है और गले की चौड़ाई हम थ्री इंच ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमें थ्री इंच पे एक मार्क करना है गले की चौड़ाई के लिए। गले की चौड़ाई आप अपने अनुसार रख सकती हैं जितनी आप रखना चाहती हैं। और लेंथ हम थ्री इंच ले रहे हैं गले की। तो यहाँ पे हमें थ्री इंच पे एक मार्क करना है और इसके बाद हम बॉक्स बनाएंगे और हाफ इंच पे हमें यहाँ पे गोलाई करनी है। यदि फ्रेंड्स आप गले की लेंथ अधिक रखना चाहती हैं तो रख सकती हैं। मैं फ्रंट गला डिज़ाइनर बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसकी लेंथ कम रखी है और बैक गले की लेंथ हमारी थ्री इंच ही रहेगी। यहाँ पे हमने हाफ इंच पे गोलाई की है। इसके बाद अब हमें फ्रंट गले की और भी ड्राफ्टिंग करनी है। तो हमें इंची टेप को ऐसे रखना है और जो गले की लेंथ रहेगी हम सेवन इंच रखेंगे। तो यहाँ पे हमें सेवन इंच पे मार्क करना है और इसके बाद हम गोलाई करेंगे। तो शुरुआत में तो हम इसे बिल्कुल कम रखेंगे और सेंटर में इसकी गोलाई हम वन इंच तक रखेंगे और लास्ट में भी हमें इसे बिल्कुल कम ही करना है। तो इस तरह हम हाफ सर्कल की गोलाई करेंगे इसमें और सेवन इंच हमने लेंथ ली है। अब इसके बाद जो हम एक मार्क करेंगे वो हम आर्म होल्स की तरफ करेंगे हाफ इंच और गले की तरफ हम इसे ऐसे तिरछा करेंगे। तो यहाँ पे हम गले से आर्म होल्स की तरफ हाफ इंच डाउन करते हैं और ऐसे हम लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ड्राफ्टिंग हमारी हो गई है। अब हम कटिंग करना बताएंगे। पहले हम दोनों गले साथ में कट करेंगे जो हमने थ्री इंच पे ड्राफ्टिंग की थी, बैक और फ्रंट। और इसके बाद हम शोल्डर की तरफ से इसे कट करेंगे जो हमने गले से आर्म होल्स की तरफ हाफ इंच डाउन किया था। तो यहाँ पे हम इसे कट करेंगे और इसके बाद हमें बैक आर्म होल्स की कटिंग करनी है। ध्यान रखें पहले आप बैक आर्म होल्स की ही कटिंग करें क्योंकि हमारे दोनों पीस साथ में हैं, बैक और फ्रंट। और फिर हमें इसे साइड से कट करना है। और फ्रेंड्स यहाँ पे हम आपको एक बात कहना चाहते हैं, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को आप प्रेस ज़रूर कर लें। इससे ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिलेगी। और फ्रेंड्स जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उन लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अब फ्रेंड्स हमने जो ये ड्राफ्टिंग की है, हिप मेजरमेंट पे कट लगाएंगे, कमर पे कट लगाएंगे छोटा सा, और साइड में भी हम कट लगाएंगे। वो हम इसलिए लगा रहे हैं जब हम दूसरी तरफ मार्किंग करेंगे तो आसानी रहे। अब हमें एक पीस को अलग करना है जो हमारा बैक पीस होगा। फ्रंट पीस को हमें अच्छे से फोल्ड करना है और फ्रंट गले की कटिंग करेंगे अब हम।
यहाँ पे आप फ्रंट गले की कटिंग करें और इसके बाद यहाँ पे आपको फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग करनी है। तो इस तरह हमारी जो ये कुर्ती है, इसकी कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आपको इसे रख के दिखाएँगे। तो ये हमारा फ्रंट पीस है, पहले हम बैक पीस रखेंगे, अब हमें फ्रंट पीस को रखना है। तो बहुत ही आसान तरीके से हमने आपको कुर्ती की कटिंग करना बताया है। और फ्रेंड्स, बाजू की कटिंग हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएँगे। और यदि आपको हमारी कुर्ती की कटिंग करने का जो हमारा ये तरीका है वो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके भी बताएँ कुर्ती की कटिंग करने का जो हमारा ये मेथड है ये आपको कैसा लगा है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।